सवाल आपने बोला बेमानी है।
मिनट, पूरी बात, मेरी पूरी बात सुनिए, मेरी पूरी बात, नहीं नहीं नहीं, मेरी पूरी बात सुनिए।
नहीं नहीं, सुधांशु जी सुनना पड़ेगा। हाँ बोलिए बोलिए।
यूपीए सरकार का ऑफिशियल डाकरा है। सी प्रकाश जायसवाल ने एमओएस बोला था कि इस देश में दो करोड़ बांग्लादेशी मुस्लिम घुसपैठिए हैं, भारी संख्या में दिल्ली में हैं। ये केजरीवाल सरकार ने जो कहा ना एक हजार रुपए हम हर महिला को देंगे, उन्होंने वेरीफाई किया है कि रोहिंग्या और मुस्लिम को न, और बांग्लादेशी को नहीं देंगे? नहीं किया। या वो दावे के साथ कह सकते हैं ये स्टेट गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी में सेंटर नहीं आता बीच में कि उनकी स्टेट में एक भी बांग्लादेशी घुसपैठिया नहीं है। इसका मतलब सरकारी खजाने से बांग्लादेशी घुसपैठियों को पैसा देने को तैयार है, हजार हजार रुपल्ली, और यहां कह रहे हैं कि साहब हमारा, वो हमारा नौकरी खाली जाएगी। ये दर्शाता है कि असलियत हकीकत क्या है।
मैं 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 जवाब ले लेता हूं प्रियंका जी से, लेकिन मेरे सवाल का, क्योंकि आपने बोला ये सवाल बेमानी और मेरे सवाल का जवाब नहीं आया, मैं दोबारा आपके पास आऊंगा। प्रियंका जी, कई सारे गंभीर सवाल डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी ने उठाए, बीजेपी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने। एक सीधा सवाल है, क्या बीजेपी एक नैरेटिव बिल्ड कर रही है कि opposition is anti Hindu?
मैं सुधांशु जी, पहले सुधांशु जी की बात का जवाब दे देती हूँ। देखिए, सुधांशु जी हैं बीजेपी से, यानी कि बहुत झूठी पार्टी। इन्होंने आपको ये नहीं बताया कि 2020, 5 दिसंबर 2020 को इनके यूनियन मिनिस्टर नित्यानंद राय ने सदन में रखा आंकड़ा कि उनके पास आंकड़ा ही नहीं है कितने लोग आ रहे हैं, उनके पास इतना कॉम्प्लेक्स इशू है इलीगल इमिग्रेशन का, आंकड़ा नहीं है। बट हाँ, 2017 का है, 2018 का है, 2019 का है, और ये तीन सालों में एक लाख दस हजार सिक्स फोर्टी टू सिर्फ बांग्लादेशी आए, पाकिस्तानी अफगानिस्तानी में भी गिन नहीं रही। इसके बाद 2012 दिसंबर 2023 को इनको लताड़ पड़ी भाजपा को सुप्रीम कोर्ट से। इनके union home secretary Ajay Kumar Bhalla ने कहा, बताया कि हजार किलोमीटर तो बांग्लादेश बॉर्डर का ऐसा है जिसपे हम फेंसिंग नहीं कर पा रहे और लोग आते जा रहे हैं, ये सत्रह हजार लोग हैं, इनको लीगल कर दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने लताड़ा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तुम बा, बा, कितने इलीगल इमिग्रेंट्स को नागरिक बनाना चाहते हो, तुमने अब तक फेंसिंग क्यों नहीं कंप्लीट की, तुमने बॉर्डर सुरक्षा के लिए क्या किया। ये हुआ, ये इस, यही बता रहे हैं arvind kejriwal जी बार बार कि अब तो लीगलाइज हो गई, लीगलाइज हो गई तो पाकिस्तान से कोई आ
लेकिन लेकिन
एक
जाएगा,
लेकिन मैं एक आरोप
मिनट में जवाब देना चाहता हूं।
अफगानिस्तान से कोई आ जाएगा।
बीजेपी भी जो लगा रही है, मैं उसके ऊपर भी आऊंगा, फिर मैं आप लोगों के पास आता हूं।
देखिए, झूठेपन की हद होती है।
डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी, मेरे मेरे प्रश्न का सवाल, मेरे प्रश्न का जवाब
इन्होंने कहा फेंसिंग नहीं हुई। मैं पूछना चाहता हूं बांग्लादेश से लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट कब हुआ? बोलिए, डेट बोलिए, डेट बोलिए, बांग्लादेश से लैंड बाउंड्री।
मैं आप मेरे को बता दीजिए फेंसिंग हुई कि नहीं हुई, आप ये बता दीजिए हुई है कि नहीं हुई, बताइए आप बताइए, बताइए कि कितने, इनसे पूछिए, इनसे पूछिए, इनसे पूछिए क्या नंबर है, आप बताइए, बताइए नंबर है क्या है, ये बताइए कितने
मैं ये तो बता रहा हूं, लैंड, लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट ही नहीं हुआ। अब पूरी बात सुनिए, मैं बता रहा हूं। अरे भाई सुनिए तो, अब आप बोल रही थी, मैंने बोल, आपको डेट पता है तो बोलिए, नहीं तो नहीं बोलिए। अब मैं बता रहा हूं, अब मैं
एक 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 करके, एक एक
इलीगल इमिग्रेंट्स आए
रिटर्न
करके, एक एक करके, एक एक करके,
बताइए।
सुनिए, मैं बताता हूं, कोर्ट को भी कोर्ट करता हूं।
एक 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 करके। सुधांशु जी, मेरे प्रश्न का भी जवाब, मेरी मेरा एक प्रश्न तो सुन लीजिए
सुनिए, लैंड बाउंड्री, अरे सुनिए सर एक मिनट, बात गंभीर है।
जी।
बांग्लादेश से सीमा का निर्धारण ही नहीं था हमारी सरकार से पहले। 2017 में जाके लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट हुआ है, तब जाके बांग्लादेश के साथ सीमा डिमार्केट हुई है, वरना आधा गांव भारत में आधा बांग्लादेश में था।
Yes, that is true.
और अब फेंसिंग शुरू हुई है और अभी तक केवल कुछ किलोमीटर यानी 100 किलोमीटर के आसपास की हुई है। अगले कुछ साल लगेंगे जब पाकिस्तान की तरह फेंसिंग होगी।
तो रोकोगे कैसे, रोकोगे कैसे
झूठ बोलने की हद है, जिन्होंने सीमा का निर्धारण नहीं किया वो कहते हैं फेंसिंग।
Point, point, point
और दूसरी बात सुनिए एक
सारे?
जी।
मिनट, आईएमडीटी एक्ट क्वेश्चन करते समय क्या कहा था सुप्रीम कोर्ट ने 2005 में? The problem of Bangladeshi infiltration is like the external aggression over India.
किसकी सरकार थी उस समय?
सर 2023 में क्या कहा सुप्रीम कोर्ट ने?
बुद्धदेव भट्टाचार्य ने कहा है कि बांग्लादेशी जो मॉड्यूल्स है वो काम कर रहे हैं, कम्युनिस्ट पार्टी के मुख्यमंत्री 2006 में कहा है। इसीलिए मैं कहता हूं झूठ का कारोबार ये लोग इतना करते हैं, झूठ बोलने से पहले 10 बार सोच लेना चाहिए। और मैंने इनके गृह राज्य मंत्री को
सुनिए मेरी बात,
I I give you I give you chance.
कोट किया है, श्री प्रकाश जायसवाल ने 2 करोड़ बोला था कि नहीं बोलिए, हाँ या ना बोलिए।
short answer, short answer, short answer.
जी जी जी, लेकिन मेरे सवाल का जवाब नहीं आ रहा सुधांशु जी।
देखिए, जब मुन्नी, जब मुन्नी, जब मुन्नी दिल्ली आई थी ना, तो हमारे बजरंगी भाईजान छोड़ने गए थे।
मैं अब okay thirty okay make your point.
मुन्नी के मम्मी पापा को दिल्ली में नहीं बसा लिया, ये नहीं कि तुम्हें भी नागरिकता देते हैं। इनसे पूछिए नंबर कितना है, ये पूछिए।
ये मुन्नी फिल्म में जीते हैं भैया का, हकीकत की जिंदगी से कोई लेना देना नहीं है। और सुनिए, जो बजरंगी भाईजान छोड़ने गए थे उनके पापा आरएसएस के वो थे स्वयंसेवक, याद है शाखा प्रतापगढ़ की शाखा के
देखिए
छोड़ने गए ना, फिर आप क्यों रख रहे हैं, यही बताइए।
चतुर्वेदी जी थे। तो हमारे ही दिल में वो रहता है कि सबको हम पूरी तरीके से ईमानदारी से
इन ये सारे
नहीं, देखिए देखिए
चलते हैं।
पाकिस्तानियों को देश में बसा के क्या करना चाह रहे हैं?
अच्छा, और एक और बात मैं कहना चाहता हूं, सुनिए, मैं सुनिए सेफ की बात कहता हूं।
हमारी बेटियां सेफ होंगी क्या? कहां बसाएँगे उनको? आप बताइए कहां बसाएँगे, बताइए कहां
अब सुनिए, एक दर्जन
नहीं वो ये ये
बसाएँगे?
उदाहरण दे सकता हूं, एक मिनट, एक दर्जन उदाहरण दे सकता हूं जहां बांग्लादेशी मुसलमानों का आतंकवादी गतिविधियों में उदाहरण है।
इनका सवाल है। जी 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 जी।
2005, 6, 7, 8, 9, 10, बताइए। सुनिए, लखनऊ, फैजाबाद, बनारस के लेकर जयपुर ब्लास्ट से लेके हैदराबाद से लेके, सुनिए पूरी बात होने दीजिए, शांत बोलिए, शांत।
फिर क्यों बसा रहे हैं उनको? बसाना क्यों उनको?
बांग्लादेशी मुस्लिम, एक चुनौती से कहता हूं, आतंकवादी घटना बताइए जिसमें पाकिस्तान या बांग्लादेश के हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, चुनौती से पूछता हूं, बोलिए।
आप बताइए उनके पास कागज क्या है?
अच्छा एक सेकंड, सीज फायर। आप
वही है हिंदू
कागज तो यही बना रहे
आप दोनों मेरे साथ मेहमान भी हैं
आतंकवादी बोलने के लिए।
हैं ना, कागज यही बना रहे हैं ना, यही बनाएँगे ना
बाकी, लेकिन कागज
और मैं एक लाइन कहना
सारे कागज।
आप मेरा मेरा आप दोनों से सवाल है, मेरा कृपा करके है, मेरा देखिए एक लाइन आप बोलिए, उसके बाद मेरा कृपा करके सवाल का जवाब दीजिए।
अमीश जी, एक लाइन में कहना चाहता हूं, एक लाइन। अटल जी ने इसी के लिए कहा था, मुझे इनके लिए जो वहां पे दुखियारे हैं और उनके लिए जो ये बोल रहे हैं, उनके लिए मुझे अटल जी की कविता की वो पंक्ति याद आती है कि 15 अगस्त का दिन कहता आजादी अभी अधूरी है, सपने सच होने बाकी हैं, रावी की शपथ न पूरी है। रावी की शपथ लाहौर में ली गई थी स्वतंत्रता के लिए, और जिनके लाशों पर से होकर आजादी भारत में आई, वो अब तक हैं खाना बदोश, गम की काली आंधी छाई।
इमोशंस खेल रहे हैं। ये मुझे बता दे, ये बता दे मुझे, इनको बोलिए, मुझे बता दे, आज 80 करोड़ लोग
हिंदू के नाते उनका दुख कहने में तुम्हें लाज है आती, तो सीमा के उस पार चलो, सभ्यता जहां कुचली जाती। इसलिए स्वतंत्रता को सार्थक करने, चिल्लाइए मत, स्वतंत्रता को सार्थक करने कसम करे, बलिदान करे, जो पाया उसमें खो न जाए, जो खोया उसका ध्यान करें।
आप, आप चिल्ला रहे सर। पार्टीशन के टाइम जिसको जाना था चला गया, जिसको रहना था रह गया। आज 2024 में मुझे बताएं, जब ये संसाधन क्रिएट नहीं कर पाए इनफ, लिमिटेड संसाधन है लोगों के पास, तो कैसे कितना डिस्ट्रीब्यूट और डिवाइड करना है, इनसे पूछ लीजिए।
ठीक है, you made your point, you made your point. Sudhanshu ji, मैंने जो आपसे सवाल पूछा, जिस सवाल को मैं तीसरी बार पूछ रहा हूं, एक सेकंड, आपने बोला ये सवाल नहीं, सुधांशु जी सवाल का जवाब तो दीजिए।
अच्छा संसाधन है, एक मिनट, ये संसाधन है, सुनो कि
200 लाख करोड़ का
आपने बोला ये
एक
कर्ज ले लिया है,
सवाल बेमानी है, एक सेकंड,
केजरीवाल जी का वीडियो है कि जब
200 लाख करोड़ का
ये सवाल बेमानी
तक
कर्ज ले लिया
है, अगर
केजरीवाल बैठा, सुनिए
है, 400 लाख
इतना दर्द था आपके दिल
सुनिए सुनिए
करोड़ का करना है।
में, एक सेकंड सुधांशु,
कि सुनिए, केजरीवाल जी का वीडियो है कि जब तक केजरीवाल बैठा है वक्फ बोर्ड को पैसे की कमी नहीं होगी, इतना पैसा रहेगा, इतना पैसा रहेगा, है तब संसाधन नहीं याद आता है, हैं?
सर आप क्यों?
मौलवियों को तनख्वाह देने में संसाधन नहीं याद आता है।
आप रोहिंग्या को डिपोर्ट क्यों नहीं कर रहे?
वाह भाई वाह,
कैसे घुस रहे हैं देश में बताइए, बताइए कैसे घुस रहे हैं,
अच्छा एक सेकेंड,
हमारे टाइम में घुसे हैं, हमारे टाइम घुसे हुए के बताइए।
कैसे घुसे? आपके टाइम में घुसे 2017 में, आपके टाइम में घुसे।
अच्छा रोहिंग्या, अच्छा चलो, अरे सुनिए, अरे सुनिए, रोहिंग्या पे एक ट्वीट दिखाइए, केजरीवाल का एक ट्वीट रोहिंग्या पे, केजरीवाल का एक ट्वीट रोहिंग्या पे ना, रोहिंग्या पे कोई
आप ईडब्ल्यूएस फ्लैट दिए उनको, दिल्ली में आप दिए फ्लैट। आप हरदीप पुरी कह रहे हैं ईडब्ल्यूएस फ्लैट देंगे, दिल्ली के लोगों के हक का ईडब्ल्यूएस
एक सेकंड, मैं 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 वापस
ट्वीट नहीं है।
फ्लैट देंगे।
मैं वापस मुद्दे पर आता हूं। एक सेकंड, मैं वापस, नहीं नहीं, किसी को जाने की आवश्यकता नहीं है, मुद्दे मुद्दों को वापस आने की जरूरत है। सुधांशु जी, मैंने जो सवाल पूछा आपने बोला ये सवाल बेमानी है। चुनाव से मैं कहता हूं बहुत समस्या थी, बहुत आपकी सरकार को 10 साल हो गए, चुनाव की रणभेरी बज गई है, ऐलान जंग हो गया है यानी 2024 के लिए। तो अब तो अब मैं पूछ रहा हूं ये नोटिफिकेशन को 4 साल क्यों लग गए आने में?
टाइमिंग का उत्तर देता हूं,
मेरा सवाल यह है कि चुनाव से ऐन पहले क्यों? इनको तो पहले भी जरूरत होगी ना रहने की, कि आज जरूरत पड़ गई, इसीलिए शंका है, इसीलिए शक होता है, पॉलिटिकली शक होता है।
बताता हूं।
बता जवाब, इसका जवाब।
बाईलॉज रूल्स तब बनते हैं जब पहले बिल पास होता है कि पहले लॉज बनते हैं, पहले एक्ट पास होता है।
पहले एक्ट पास होता है ऑब्वियसली,
एक्ट पास हुआ फाइनली वो जनवरी 2020 में। कोविड कब आया? फरवरी 2020।
बिल्कुल।
दो साल तो पूरे कोविड में चले गए।
और कब गया कोविड?
कोविड कब गया?
2022 में।
तो सदन, सदन नहीं चल रहा था, कह रहे हैं दो साल
2022 में गया ना, और अभी आखिरी लहर तो 2023 के शुरू तक भी आई थी। ठीक, अब उसके बाद जब कोविड गया,
तो नोटिफिकेशन तो आ ही सकता था।
नहीं आ सकता था, ये छुट्टी पे थे।
अच्छा मतलब ये बात कहना चाह रहे हैं, सुनिए, अच्छा मैं कह रहा हूं, चलिए हमसे प्रॉब्लम है ना, एक पार्टी बताइए जिसने ये ना बोला हो। सुनिए, कांग्रेस का आसाम का रिजोल्यूशन है जुलाई 2015 का, उस जिसने कहा है कि पाकिस्तान से आने वाले हिंदू और बौद्ध को देना है। अब एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, आज तरुण गोगोई की सरकार, इनका कम्युनिस्ट पार्टी का कालीकट का रिजोल्यूशन है कि citizenship amendment act के क्लॉज 2 के पॉइंट 1 के पॉइंट नंबर बी में चेंज करना है माइनॉरिटी को देने के लिए।
ठीक है, मैं मैं जी जी अब, अब विवेक जी को आने दीजिए। यानी आप वो सब कुछ कह रहे कर रहे हैं।
अरे सुनिए, एक मिनट, एक मिनट, एक पूरी बात मैं दर्शकों से कहना चाहता हूं।
जी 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 जी
2003 में citizenship amendment act के लिए कमेटी बनी थी और उस कमेटी का चेयरमैन कौन था? प्रणब मुखर्जी। उसमें मेंबर कौन कौन थे? लालू प्रसाद यादव, कपिल सिब्बल और जनेश्वर मिश्रा। और उस कमेटी ने रिकमेंडेशन किया है कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आए हुए माइनॉरिटी को सिटीजनशिप देनी चाहिए। और उस कमेटी 2003 होम अफेयर्स मिनिस्ट्री की citizenship amendment act की कमेटी के पॉइंट नंबर 9 में लिखा है कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के मेजॉरिटी को नहीं देना है। अब मेरे भाई बताओ, इसे ही कहते हैं देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई। भगवान जो लिखा हुआ था कमेटी में, जिस पे साइन किए हुए हैं, किसके? लालू प्रसाद यादव के साइन है, कपिल सिब्बल के साइन है, अंबिका सोनी के साइन है और प्रणब मुखर्जी जी के चेयरमैनशिप में आज कहते हैं कि बदल जाओ।
ठीक है, तो आप कह रहे हैं कि आप नेहरू जी को फॉलो कर रहे हैं, आप बुद्धदेव भट्टाचार्य जी को फॉलो कर रहे हैं, आप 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 कब?
ना ना ना, हम तो कह रहे हैं एक पार्टी, हाँ बिल्कुल।